नेक्स्ट रहे हमारा determining and probabilistic systems determining system वो होते हैं जिनमें हमें सबी events की occurrence के बारे में बिलकुल तपका पता होता है means certainty में मलून होता है अब ऐसे systems के systems में इनका मिन गया है कि अगर हम किसी भी एक time में, किसी भी एक समय में system की कोई भी एक state की description दे दें तो हम जो उसकी next state होगी उसको perfectly predict कर सकते हैं इसकी example है कि जैसे कोई भी computer program है अब वो तो perform करेगा जो उसे instructions दी गई है means हमें पक्का मालूम है कि वो वैसे ही perform करेगा next probabilistic system इसमें हमें events की occurrence का perfectly predict हम नहीं कर पाते बस इसमें हम behavior को predict कर पाते हैं system के और also हमेशा एक degree of error जुड़ी ही होती है behavior के prediction में भी इसके हम example ले सकते हैं कि जैसे हम person को कोई भी set of instructions देते हैं तो हो सकता है कि वो follow करेगा और हो सकता है वो follow नहीं करेगा अब इस system में भी अगर हम किसी given point of time में अगर हम वैसे ही कोई description दे दें किसी system के state की for example हम दे सकते हैं कि average demand किया है length किया है कितना समय लगने की process होने में तो फिर हम इस contents से जो हमें बता दिया जाते हैं किसी particular time पर उससे हम next time की जो next time में जो होने वाले contents हैं जो next state होती है system की अगले समय में उसे हम predicted नहीं कर सकते हैं हमारी daily life में basically हम probabilistic system से ही deal up करते हैं